जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। चलें जी। अच्छा जी, अब बात को आगे बढ़ाते हैं। भाई ये तो ज़रा मिटवा दें, किसने पिक्चर लेनी है तो ले लें भाई, मिटने वाला है। चलें जी, अब बस एक और नोट, ठीक है, और ये नोट है जी long term loans and advances. ये क्या था जी? करंट एसेट्स में भी वही थे, वही थे। इधर देखो, देखना ज़रा गौर से, देखना ज़रा गौर से, डेट्स, लोन्स, एडवांसेस, ऐसे ही है ना, लेकिन कहाँ पे लिखा हुआ उसने? करंट एसेट्स में, तो ये करंट वाले थे, ठीक है। और अब इधर क्या कह रहा है? Long term loan and advances, लेकिन अगेन पकड़ना किसको है इसने? रिश्तेदारों को, ठीक है। अब इसके अंदर थोड़ी सी तफसील ज़रा ज़्यादा है, दो हिस्सों में बांटता है वो। एक वो कहता है loan and advances to directors और दूसरा loan advances to associates and related parties. अच्छा यार, ये एसोसिएट वाला कांटा निकाल ही दें मेरे ख्याल से। एसोसिएट्स कंपनीज एक्ट के तहत एसोसिएट किसे कहते हैं? एसोसिएट कहते हैं आपका पेरेंट आपका एसोसिएट है, अगर आप किसी की सब्सिडरी हैं। अच्छा, आपकी सब्सिडरी आपकी एसोसिएट है, आपकी एसोसिएटेड कंपनी आपकी एसोसिएट है, ठीक है जी, ये एसोसिएट्स हैं। और साथ साथ वो क्या कह रहा होता है? रिलेटेड पार्टी। रिलेटेड पार्टी क्या है? रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन में क्या आता है देख लेते हैं ये भी। तो रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन में हाँ डायरेक्टर्स वगैरह, भाई ने सीला पढ़ा तो नहीं हुआ कहीं, पढ़ रहे हैं। रिलेटेड पार्टीज के अंदर आपके की मैनेजमेंट पर्सनल आते हैं। कौन जी? की मैनेजमेंट पर्सनल। ਅੱਗੇ ਨਾ ਵਧੋ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲ ਨਾ ਜਾਓ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ FAR-2 पढ़ाना है, गुजारा कर ला मैं, ठीक है। की मैनेजमेंट पर्सनल आपके आ जाते हैं, सीईओ है आपकी रिलेटेड पार्टी है, आपके सीएफओ साहब आपकी रिलेटेड पार्टी हैं, आपके की एम्प्लॉयज़ हैं, ये सब के सब क्या हैं? आपकी रिलेटेड पार्टीज़ हैं।
जी दोनों को ऑडिट में एक लेते होंगे, मैं तो FAR-2 की बात कर रहा हूँ, ठीक है जी। ये थोड़ा सा मैंने आपको बताया, ऐसी मुसीबत पड़ी रहती है ये। तो बहरहाल ये लोग जो है वो रिश्तेदार एसोसिएट्स हैं और रिलेटेड पार्टीज़ भी जब साथ कह देता है तो थोड़ी सी बात फिर जो है वो ज़हन में रखनी है कि एसोसिएट्स में तो पेरेंट सब्सिडरी एसोसिएट आ रहा था, लेकिन जब रिलेटेड पार्टी की बात करेगा तो डायरेक्टर, सीएफओ भी तो डायरेक्टर ही है और सीईओ भी तो डायरेक्टर ही है, ठीक है ना, तो डायरेक्टर्स भी रिलेटेड पार्टी के अंदर आ जाते हैं। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि उसने ना डायरेक्टर्स को यहाँ अलग से पकड़ा है, ठीक है जी, और उसके बारे में कहता है अगर आपने कोई लोन या एडवांस डायरेक्टर्स को दिया है, लॉन्ग टर्म है ना, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म तो ये है ना यार, ऐसे थोड़ी सी ज़रूरत पड़ी तो किसी डायरेक्टर ने ले भी लिए तो वापस कर दिए 15-20 दिन आगे पीछे, जाहिर है वो बिजनेस चला रहे हैं, वो छोटा मोटा काम अगर इस तरह से कर भी रहे हैं तो वो डिस्क्लोज करने की ऐसे ज़रूरत नहीं होती, बस हिसाब रखते हैं उसका। लेकिन ये क्या 5 साल के लिए लोन दे दिया डायरेक्टर को, 10 साल के लिए लोन दे दिया डायरेक्टर को, अगर ऐसा कुछ किया है, लॉन्ग टर्म लोन एडवांस दिया है, तो कंपनीज एक्ट कहता है बताओ तो सही क्यों दिया है। वो जी उसने घर बनाना था डायरेक्टर ने, उसको होम फाइनेंसिंग की है, हमने लोन दिया। अच्छा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया है या लोअर पे दिया है या इंटरेस्ट फ्री है, ये भी बताओ। हमने बता दीजिए इंटरेस्ट फ्री है, हम नहीं सूद ना लेते ना देते, इंटरेस्ट फ्री लोन है। अच्छा जरा मूवमेंट तो बताओ, साल के शुरू में कितना था? हमने कहा जी इस साल दिया है। अच्छा कितना दिया इस साल डिसबर्स्ड? 5 लाख दे दिया जी। अच्छा कब वापस आएगा? जी जी 5 साल बाद आएगा इकट्ठा ही। तो इसका मतलब डिसबर्स आपने 5 किया है, वापस 0 आया है, तो क्लोजिंग में 5 लाख नजर आ रहा है। अब ये क्या है? मूवमेंट। ये क्या है जी? मूवमेंट। तो डायरेक्टर के बारे में ये 3 बातें बतानी है। अगर कोई लोन दिया है तो, अगर कोई लोन एडवांस आपने डायरेक्टर को दिया है तो पर्पस बताओ, बताओ मार्केट बेस्ड, मार्केट बेस्ड था या नहीं, और उसकी रिकंसीलिएशन बता दो। बना के देखेंगे, लेकिन असल में मैं क्योंकि एक नोट बनाया ना मिलता जुलता, भाई मिटा रहे थे, मैं पढ़ाने लग गया। चलो अब ये पढ़ के उधर चले जाते हैं, इसको पढ़ के उधर चले जाते हैं, ठीक है जी। With regard to loan advance to directors following shall be disclosed. Purpose for which loan or advance was given, reconciliation of carrying amount at the beginning, opening, and at the end, closing, showing disbursement, ये पेमेंट्स को कहते हैं डिसबर्स्ड, कितना पे किया उसको इस साल में, कोई पेमेंट है या नहीं है, ठीक है। तो पेमेंट, डिसबर्समेंट, पेमेंट और रीपेमेंट, ये क्या है जी? रिसीट्स।
और in case of any loan or advance obtained or provided at terms other than arm length, market rate पर नहीं है, इंटरेस्ट फ्री दिया है ना, तो दो इंटरेस्ट फ्री अच्छी बात है, सूद तो हराम है, अच्छी बात है, लेकिन यूजर को लिख के बताओ, बस लिख के बताओ, ठीक है। Reasons thereof shall be disclose, ठीक है। और अगर मिसाल के तौर पे वो ये रीज़न नहीं बता, वो नहीं बताते कि इंटरेस्ट फ्री है, तो इसका मतलब वो इंटरेस्ट बियरिंग होगा मार्केट के ऊपर, तो फिर ऑडिटर आगे चेक करेगा तो कहेगा इसका इंटरेस्ट कहाँ है, ऐसे भी तो हो सकता है ना। तो फिर, फिर, फिर ऑडिटर क्या कहेगा, भाईजान या तो ये डिस्क्लोजर डालें, ठीक है, क्योंकि कंपनीज एक्ट ने कहा हुआ है, क्योंकि आपका ये दावा है, इस चुप होने का मतलब यही समझ आएगा ना कि ये मार्केट बेस पर है। उसने तो यहाँ पर तो ये कहा है ना उसने, in case loan advance is other than arm length है तो डिस्क्लोज करो। तो अगर आपने डिस्क्लोज नहीं किया तो इसका मतलब आप कह रहे हैं आर्म लेंथ है, तो ऑडिटर आके इसको चेक कर सकता है, वो कहेगा अच्छा भाई आपने तो नहीं लिखा कि ये आर्म लेंथ पे नहीं है, तो इसका मतलब आर्म लेंथ पे है, तो आपने डायरेक्टर से इंटरेस्ट लिया इस साल में जो लोन दिया। ये कहेंगे नहीं हमने इंटरेस्ट फ्री दिया, तो कहेगा या तो ये लिखो या फिर मैं बता दूंगा कि कंपनीज एक्ट का ये डिस्क्लोजर उन्होंने नहीं दिया हुआ, तो फिर कंपनी लिख देगी, ठीक है, इंटरेस्ट फ्री है। ओके, समझ आ रही है बात की? जैसे आपने जाके जाके चेक करना है, लड़ना नहीं है उधर जाके, जब बड़े होंगे आप, कैफ में जाने वाले हैं ना आप, आगे ऑडिटर पे जाएंगे आप, लड़ना नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि क्या चीज़ है। ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये वाले लोन, लोन होंगे एडवांस डायरेक्टर्स, तो आपने कंपनीज एक्ट की चेकलिस्ट ये बना। फा-, हमारे I F R S के अंदर तो लोन टू डायरेक्टर्स के लिए कोई डिस्क्लोजर नहीं दिए हुए, तो लॉन्ग, लॉन्ग टर्म लोन है बस, वो I S one कहता है लॉन्ग टर्म और उसकी करंट मैच्योरिटी अलग कर लो, कोई करंट पोर्शन है तो उसको अलग कर लो, वरना तो उसको और कोई उसके अलावा तो नहीं मसला। उसे यही कहता है कि लॉन्ग टर्म और नॉन करंट और करंट को अलग अलग रखो, करंट मैच्योरिटी और लॉन्ग टर्म को अलग शो करो, नॉन करंट और करंट, बस। बाकी आगे ये आपने क-, कंपनीज एक्ट की चेकलिस्ट है ये डिस्क्लोजर्स की, आपने टिक करनी होगी, चेक करोगे ये है या नहीं है, ठीक है। अगर लोन एडवांस है ही नहीं डायरेक्टर को फिर तो अच्छी बात, अगर है तो फिर रीज़न बताओ क्यों दिया, रिकन्सिलिएशन दो, और अगर आर्म्स लेंथ पे नहीं है तो डिस्क्लोज करो, और ठीक है। तो मैं तो ऐसे कहता हूँ आपको पक्की एक आदत बना देंगे हम तो आज भी सवाल करते हुए कि नहीं, नहीं होगा ना कुछ लिखा हो तो मैं लिख दूंगा it is interest free loan, it is interest free loan, ठीक है ना। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मतलब वो, आ, बताएगा वो, ऐसे नहीं है वो, क्योंकि एक डिस्क्लोजर है बाकायदा तो वो बताएगा। तो तीस, तीन बातें बतानी है ना असल में, ठीक है। वो कहता है पर्पस बताओ, रिकन्सिलेशन बताओ, और अगर आर्म लेंथ नहीं है तो रीज़न बताओ। तो ये वो इंशाल्लाह करेगा छेड़खानी, वो इस बात लिखेगा ताकि आप इसको लिखें या ना लिखें उसको पता लग सके, ठीक है ना। तो खामोश नहीं रहना आपने, लिखना है आपने, ओके। अच्छा जी, उसके बाद जो बाकी है ना, बाकी वो बाकी अभी भी हम पढ़ के आ रहे हैं, बाकी अभी भी हम पढ़ के आ रहे हैं। कहाँ पे? ये डायरेक्टर वाले हो गए ना लॉन्ग टर्म लोन, तो बाकी लॉन्ग टर्म लोन क्या होंगे? डायरेक्टर्स के नहीं, बाकियों के, बाकी रिश्तेदारों के। तो बाकी रिश्तेदारों के बारे में तो पढ़ के आ रहे थे, क्या बताओ? Name, maximum amount, past due, written off, provision, justification for reversal, ये पढ़ा था ना। यहां पे आके देखो, यहां पे क्या कहता है, in respect of loans and advances to associates and related parties there shall be disclosed name, term, नया आया, पर्टिकुलर कोलेटरल नया आया, मैक्सिमम एग्रीगेट अमाउंट वही पुराना, प्रोविजन वही पुराना, लोन एडवांसेस रिटर्न ऑफ वही पुराना, एक कम हो गया रिवर्सल ऑफ प्रोविजन वाला, और दो नए ऐड हुए, एक नहीं कम हुआ, दो कम हुए मुझे लग रहा है। ये एक तो ये पास ड्यू और इम्पेयर्ड वाला नहीं है, बोलो पास ड्यू इसमें क्या देना, ये वो पाँच साल का लोन है तो पास ड्यू है, वो अभी आज खड़े होकर पाँच साल बाद है पास ड्यू, इसका नहीं होता नॉर्मली, नॉर्मली होता ही नहीं कहीं है। ये करंट एसेट्स का दो महीने के लिए उधार पे दिया था, दो महीने गुजर गए तो पास ड्यू, ये लोन ही पाँच साल का है तो उसके अंदर इसलिए ना इसकी तरह रेलेवेंस, रेलेवेंस नहीं रह जाती, ठीक है। तो एक ये पास ड्यू वाला नहीं है ऊपर, ये पास ड्यू वाला एज एनालिसिस वाला, ठीक है, ये सिर्फ करंट वाला, करंट का है। और दूसरा उधर प्रोविजन भी क्रिएट नहीं ना करते, ठीक है, उसकी नॉर्मली नहीं करते, वो बैड ही है, ठीक है ना। बाकी सारे के सारे सेम वही, ठीक है। दो नए ऐड हुए हैं क्योंकि लॉन्ग टर्म लोन है तो आप नॉर्मली सिक्योरिटी भी लेते हैं, ठीक है। अगर कोई ली हुई है सिक्योरिटी कोलेटरल तो वो बता दो, और टर्म्स बताओ। टर्म्स क्या होती हैं? देखो शॉर्ट टर्म लोन की क्या टर्म होती है, और यार है पकड़ हज़ार रुपये दो महीने बाद दे देंगे। और लॉन्ग टर्म के लिए क्या है, ये पाँच साल का लोन है, हर साल आपने इसको बीस बीस हज़ार पच्चीस पच्चीस हज़ार करके देना है, इतने साल में ये रीपे होगा, या छः महीने बाद हर किस्त देनी है, महीने महीने किस्त देनी है, या इंटरेस्ट है या नहीं है, ये सारी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं ना। तो ये दो पॉइंट्स यहाँ पर नए ऐड हो गए और ये वाले दो पॉइंट्स यहाँ से करंट वाले गायब हो गए, ठीक है ना। इस तरह से याद रह जाएगा आप थोड़ा सा। इन दोनों में कहीं पे नहीं लिखा हुआ फोर्थ और फिफ्थ, इसका मतलब फोर्थ फिफ्थ दोनों के हैं ये, जहां पे फर्क था वो बता दिया है, वहीं पे ही फर्क है बस, ठीक है। फिर फोर्थ माफी देता है और, अ, फिफ्थ माफी दे देता है और फोर्थ ज़्यादा डिस्क्लोज बनवा रहा है। उसके बाद तो चल रहा है, आप देख रहे हैं ये सबके लिए है, जहां नहीं लिखा हुआ इसका मतलब क्या है, वो दोनों के लिए है, दोनों के लिए है, ठीक है। तो करंट एसेट्स अभी भी बनाया, क्या बताओ, नाम, maximum aggregate amount, past due impaired with age analysis, written off, provision और रिवर्सल की जस्टिफिकेशन। और अगर लॉन्ग टर्म आपने दे दिया डायरेक्टर्स के अलावा किसी को लोन, तो बताओ नाम, कोई सिक्योरिटी लिया है तो उसके पर्टिकुलर्स, क्या सिक्योरिटी के लिए दिया, लैंड जी उनसे हमने वो गिरवी रख लिया, ठीक है। सिक्योरिटी कोलेटरल बताओ, फिर टर्म्स बताओ, मैक्सिमम एग्रीगेट अमाउंट वही आ गया, प्रोविजन वही आ गया, और अगर कोई रिटर्न ऑफ है तो वही बताओ, ठीक है। चलो अब इसका सवाल बाद में करते हैं, लेकिन ये जरा लेंथी इसलिए हो गया, इसमें दो चीजें आ गई। अगर आपने लॉन्ग टर्म लोन्स एडवांस दिए डायरेक्टर को तो उसके लिए क्या, ये नई चीज थी, क्या बताओ, इधर ना देखो, क्या बताओ, पर्पस क्यों दिया लोन, रिकंसिलिएशन, कितना ओपनिंग में था, इस साल कितना डिस्पर्स किया, कितना रीपे हुआ, कितना क्लोजिंग है, और अगर आर्म लेंथ पे नहीं है तो डिस्क्लोज करो। उसके बाद डायरेक्टर्स के अलावा किसी भी रिश्तेदार को लॉन्ग टर्म लोन दो तो उसका नाम बताओ, सिक्योरिटी ली है तो वो बताओ, कोलेटरल, ठीक है। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस बताओ, मैक्सिमम एग्रीगेट अमाउंट बताओ, फिर प्रोविजन बताओ और राइट ऑफ किया तो बताओ, ये डिस्क्लोजर है, ठीक है। चलो जी, अब क्वेश्चन नंबर इससे अगला है सी लिमिटेड, इधर आ जाए जी।
जी बच्चों, एसएल स्टेटमेंट ऑफ, इससे अगला सवाल है, ठीक है ना, जिस पे अभी सवाल किया है, एज ऑन बताएंगे, एज ऑन 30 जून 2018। अब ये नॉन करंट एसेट्स होंगे, ऐसे ही है ना, और ठीक है, मैंने तो ऐसे बता दिया, हो सकता है करंट भी कुछ निकल आए, करंट पोर्शन भी तो होते हैं ना लॉन्ग टर्म के अंदर, वो बाद में ध्यान से देख लेना, ठीक है। लेकिन मैंने ज़रा वैसे ही थोड़ा सा यहाँ पे वो जगह बना ली ना कि इससे आगे फिर मैं नोट को शुरू करता हूँ अलॉन्ग विद नोट्स। तो SL notes to the financial statements for the year ended 30 जून 2018। और पहली लाइन देखते ही मुझे ख्याल आया क्यों ना मैं लीगल स्टेटस लिखकर मुफ्त के नंबर ले लूं। तो legal status ji, C limited is listed on Pakistan Stock Exchange, पूरा लिखना है आप, ठीक है। उसके बाद जी नंबर ढूंढ लें, अब लब के दो मैनू नंबर हूँ। लॉन्ग टर्म यही है नंबर 4, नहीं ये तो लाइबिलिटी साइड चल रही है मेरे दोस्तों, पीपीई है, है नहीं मुझे लगता है, है लॉन्ग टर्म लोन नंबर 12 है, ठीक है। ब, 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 ब। इधर भी वही आ गया, इधर भी वही आ गया, किधर जाऊं जी। चलें जी, नोट नंबर 12 हम बना लेते हैं जी, ठीक है। और उसका नाम होगा लॉन्ग टर्म लोन्स। ग्रांटेड का मतलब वो आपको समझाने के लिए लिखा हुआ, ग्रांटेड मतलब आप ये समझ लें, वैसे तो डेबिट साइड पे आना काफ़ी था जिससे पता लग जाता कि लॉन्ग टर्म लोन आपने दिया हुआ है तभी एसेट डेबिट साइड पे आ रहा है, लेकिन ग्रांटेड आपके लिए लिखा गया, ठीक है ना, आप लॉन्ग टर्म लोन ही लिखें नोट का नाम, ठीक है। तो note number 12 long term loans, ठीक है जी, और सही है। चलो पढ़ना शुरू करते हैं जी। कहता है लॉन्ग टर्म लोन 11,000 है। Long term loan granted includes receivables from directors unsecured and subsidiary secured. Subsidiary का नाम भी बता दिया उसने, क्या है जी, ट्री लिमिटेड, 5,000 और 6,000 रिस्पेक्टिवली। आगे ना पढ़ें, पहले इसको तो देख लें। 11,000 के दो टोटे हो गए, 5,000 डायरेक्टरों से और 6,000 सब्सिडरी से। तो इसका मतलब long term loans रिसीवेबल फ्रॉम, ये मैं रिसीवेबल की कोशिश कर रहा था लिखने की, सही है स्पेलिंग, सही है बस। रिसीवेबल फ्रॉम जी डायरेक्टर्स, जो कि क्या है जी, अनसिक्योर्ड है, और दूसरा क्या नाम था, अनसिक्योर्ड और सब्सिडरी, मैं इकट्ठे ही लिखता हूँ ताकि सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड ज़रा सामने आ जाए, ठीक है ना। सब्सिडरी, सब्सिडरी का नाम क्या है जी, टीएल, टीएल, और ये क्या है जी, सिक्योर्ड। ये नाम भी लिखना ज़रूरी है, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड लिखना भी ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा, अब कितना है जी, पाँच हज़ार और छः हज़ार, टोटल कितना बना, ग्यारह हज़ार। यही तो ब्रेकअप था। अगेन हमने क्या किया, ट्रायल वाली फिगर को ब्रेक कर दिया, ठीक है। आगे कहता है rupees two thousand receive from subsidiary is due in the year ending तीस जून दो हज़ार, तो करंट पोर्शन है, तो लेस कर देंगे इसमें से करंट पोर्शन को ग्यारह हज़ार में से, ग्यारह हज़ार में से करंट पोर्शन को लेस कर देंगे, बाकी क्या बचेगा, non current. Current portion current assets में, नॉन करंट, ठीक है। तो less current portion receivable from subsidiary, less कर दें इसमें से करंट पोर्शन, और करंट पोर्शन में क्या है जी, receivable from subsidiary TL, कितना, दो हज़ार, और बाकी क्या बच गया, ये नौ हज़ार क्या है जी, ये नॉन करंट है। अब आपकी बैलेंस शीट के फेस के ऊपर नॉन करंट एसेट्स में आएगा क्या है जी, लॉन्ग टर्म लोन्स कितना, नाइन थाउजेंड, और करंट एसेट्स में current portion of long term loans आएगा। अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो एल टी लोन्स लिख दूं, और यहाँ पे आप क्या लिखोगे, और यहाँ पे भी जी कितना है करंट पोर्शन, कितना है, टू थाउजेंड, टोटल मिलाकर ग्यारह हज़ार, यही तो हमारा लोन है, ठीक है जी, और सही है।
अब अगली तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं, इसकी समझ आ रही है तो। अब अगला मसला है डायरेक्टर्स वाला लोन आ गया। कौन सा लोन आ गया जी? ओहो, नोट नंबर 12.1। क्यों दिया है जी लोन डायरेक्टर को? आगे पढ़ना पड़ेगा, बताएगा। The loan to director in adjustment 1 is given for purchase of car and is in accordance with the company's policy. तो ये लाइन लिखकर बता दो, ठीक है। लोन किस लिए दिया है जी इसको? तो यहाँ पे हमने लिखा जी नोट नंबर 12.1, ठीक है जी। क्या लिखोगे जी? Loan to director is given for purchase of car, purpose लिख दिया, ठीक है। अगली क्या रिक्वायरमेंट थी? अगली क्या रिक्वायरमेंट थी? रिकंसीलिएशन बनानी है। अल्लाह करे डाटा दे दे। It is repayable after, अच्छा, loan to directors in adjustment 1 is given for purchase of car and in accordance, अच्छा, it is repayable after 5 years. अच्छा, जो रिकंसीलिएशन है वो बननी कैसे है? नोट 12.2 में मैंने क्या बनाना है जी? रिकंसीलिएशन, ठीक है जी। रिकंसीलिएशन बनानी है, ओपनिंग, ओपनिंग, डिसबर्समेंट, डिसबर, डिस टर्बेंस लिख रहा हूँ, डिसबर्समेंट और रीपेमेंट्स और क्लोजिंग। अब वो कह रहा है कि लोन रीपेबल कब है? आफ्टर 5 इयर्स का मतलब रीपेमेंट तो कोई नहीं है, तो सबसे पहले लिखूं ना। Loan to director in adjustment 1 is given, वैसे ऐसी दफ़ा दिया है, खैर चलें आगे देखते हैं, ठीक है। The loan is interest free, हम्म, बताना पड़ेगा। Loan was given in current year, मतलब डिसबर्स्ड कितना है जी? 5000, डिसबर्स्ड इन करंट ईयर, तो ओपनिंग भी कुछ नहीं था, क्लोजिंग भी कुछ नहीं, अ, ये रीपेमेंट भी कोई नहीं है, तो क्लोजिंग कितना आ गया? 5000, ठीक है। अब नीचे जगह ज़रा नहीं बची है तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ साथ ही, ठीक है। Note 12.3, this loan is interest free. भाई एंड वालों नज़र आ रहा है? This loan is interest free. कहाँ कैमरे में नज़र आ रहा है ये? किसी बच्चे का सर शर आ रहा है तो उड़ा देते हैं। अच्छा जी, इंटरेस्ट फ्री।
जी चलें आगे। पॉइंट वन और पॉइंट टू ये टैकल कर लिया हमने, ठीक है जी। पॉइंट थ्री पढ़े, अब अगली लड़ाई शुरू कर दिया उसने। The loan to subsidiary in adjustment one represents loan for purchase of new plant and are repayable over period of, क्या इसका भी पर्पस बताना था? जरा ध्यान से पढ़ लें जाके, इसके पर्पस बताना था मेरे ख्याल से, नहीं बताना था। कहता है आ, बाकी को लोन देना है तो name of associate party, terms of loan and advance, particular of collateral, ठीक है। तो टर्म्स के अंदर शायद ये भी लिखना हो तो लिख दें, मसला कोई नहीं है वैसे, ठीक है। बहरहाल ये लाइन तो लिखे ना कि लोन ऐसे उठाओगे, लोन टू सब्सिडरी नहीं है वो बताना पर्पज ना, तो कोई बात नहीं, सिर्फ ये लिखो loan to subsidiary are repayable, loans होना चाहिए था, फिर लोन्स हैं इज कर देंगे ना जी। Loan to subsidiary is repayable, repayable अब आप लड़ोगे कि जी रीपेबल है, और रीपेबल का मतलब ये होता है कि सब्सिडरी एग्रीमेंट किया होता है ना, एग्रीमेंट वाली बात लिखी होती है, आप रिसीवेबल लिख लें तब भी कोई मसला नहीं। हाँ, जैसे लीज पेमेंट्स को हम कह दिया कर सकते हैं, तो रीपेबल में लिख दूँ कोई मसला तो नहीं है, रीपेबल लिख दो आप, रिसीवेबल लिख लो जिसको एतराज़ है, ठीक है, दोनों लिखे जा सकते हैं। तो loan to subsidiary is receivable over a period of one to three years, ठीक है जी। और लिख दें बेहतर है, अब लिखा ही हुआ उसने तो, and given for purchase of plant, ठीक है, लिख दें कोई मसला नहीं, ठीक है। तो ये आपने पढ़ा ना, अब, अब हम इस नोट के अंदर ना पहले अंग्रेजी पढ़ के आ रहे हैं तो जहन के अंदर है कि क्या क्या लिखना है, ठीक है, वरना जो भी समझना आया वो लिख देना आपने जी।
सर इसमें वो नहीं लिख सकते repayable after five year terms and condition.
नहीं, टर्म्स एंड कंडीशन सीधी सीधी लिखी हुई है। वो क्या आप वो एज एनालिसिस बनाना चाह रहे हैं?
नहीं मैं
एज एनालिसिस सिर्फ करंट एसेट्स का, करंट डेटर्स वगैरह का बनता है कि जी ये साल से तो ऊपर हो गए हैं लेकिन अभी दो साल से नीचे नीचे हैं। इस तरह का कोई नोट हम नॉन करंट लोन्स में नहीं बनाते, नॉन नॉन करंट लाइबिलिटीज में, ठीक है, या एसेट्स में, ओके। वो तो या करंट है या नॉन करंट है। पाँच साल बाद करंट पोर्शन इसका भी होता तो हम इसमें से माइनस कर लेते हैं, इस तरह से करंट पोर्शन आता है, ठीक है ना, सही है। इसका मैच्योरिटी वो इससे एज एनालिसिस नहीं बनता, इसकी ये करंट मैच्योरिटी अलग करते हैं और लॉन्ग टर्म अलग करते होते हैं, लॉन्ग टर्म लोन्स का, एडवांसेस का, ठीक है जी। Twelve point four loan to, अच्छा अब ये जो है ना वो भी करना है, इनको रेफर भी करना है ना, ठीक है। तो ये note twelve point one, twelve point, ये यूँ लिख रहा हूँ अब मैं, गुजारा करो फिर, हैं अल्लाह दी मर्जी। Twelve point one, twelve point two और ट्वेल्व पॉइंट थ्री ये रेफर्ड है, ठीक है। हेलो और कर लो फिर कमाइयाँ तुसी, ठीक है जी। नज़र आ रहा है कैसा?
उसके बाद इसका नोट नंबर कौन कौन सा होना है ये ऐसे लिख देंगे। तो फिलहाल नोट <laughs> 12.4 ये चल पड़ा है अब काम, ठीक है। 12.4 जी, loan to subsidiary TL is repayable in क्या, ओवर अ पीरियड ऑफ, अपना क्यों सोचें जब लिखा हुआ है तो, over a period of 1 to 3 years and is given for the purchase of new plant. ठीक है जी। तो टर्म्स एंड कंडीशंस लिख दी हमने, बीच में हमने पर्पस भी लिख दिया, उसने दिया होता हमने कहा ये क्यों फारिग छोड़े, एक लाइन ही है नहीं, उसका दिल हो कि यार ये भी लिखे ज़रा, मुझे पता, पता होना चाहिए, ठीक है। यूज़र को मैंने ये भी बताना था, बच्चों ने क्यों नहीं लिखा तो लिख दो। अच्छा जी, आगे कहता है the balance, the balance outstanding from subsidiary is secured by way of land in Lahore, ये अलग से नोट है, ठीक है। तो 12.5 भी इसी से रिलेट करेगा जी। 12.5 बोलो जो लाइन लिखी हुई है,
The balance outstanding.
The balance
Outstanding.
Outstanding,
From subsidiary.
मतलब मैंने ये भी नहीं सोचने की जहमत की कि मैं लिख दूँ लोन फ्रॉम सब्सिडरी, लिखा हो वही उठा के लिख रहा हूँ, <laughs> टाइम ना, टाइम ना लगाएँ जी। The balance outstanding from subsidiary is secured by way of land in Lahore, security collateral. Maximum aggregate वाला भी अल्लाह करे बता दे, वो भी लिख देंगे, बता दिया। Maximum aggregate amount due from subsidiary at the end of any month during the year was 90। आगे ना लिखें, यहाँ तक तो लिख लें, ठीक है। और यार इससे बेहतर नहीं है ये कर लें, 12 पॉइंट, ज़रा तमीज़ से लिख देते हैं ना इनको जी, सिक्योर्ड जी, नोट नंबर 12.4 आगे ऑनवर्ड्स चल रहा है, इसको भी ऐसे ही लिख लेते हैं। पहले तो इसको ज़रा तमीज़ से लिखते हैं। ये है जी अनसिक्योर्ड, सिक्योर्ड लिखा मैंने, ठीक है ना, अनसिक्योर्ड, और यहाँ पे नोट 12.1 से लेकर 12.3 तक इसका था, है अब ज़रा बेहतर होगी शक्ल, ऐसे ही लिखना है पर्चे में भी आपने, ठीक है। 12.1 टू 12.4।
सही है, थ्री। अच्छा अब जी आ गया मैक्सिमम एग्रीगेट अमाउंट वाला, तो बोलो जी ये वध रहे सन, मैं क्या कम वध गया जी, एन जी कर लिए जी। बोले
The maximum aggregate
the maximum aggregate amount,
Aggregate amount due from subsidiary
due from
तो मुश्किल है फाइनल अकाउंट्स, अब तो मजा आने लग गया। मुश्किल है अभी भी, अभी मुश्किल लग रहा है, लग रहा है, लग रहा है, लग रहा है, मुश्किल लग रहा है अभी तो एंजॉय, मैं तो एंजॉय करना शुरू कर चुका हूँ इस वक्त, क्योंकि ये वो मौका है जिसमें आपको लगता है हाँ यार अच्छा ये काम तो हमने जाके करना है, ये हमें आने लग गया। बाकी अभी टॉपिक चल रहा है, ठीक है जी। The maximum aggregate amount due from outstanding, क्यों लिखूं मैं, तो ड्यू लिखूंगा, ड्यू क्योंकि सोचना पड़ेगा वैसे तो, यहां तो उठाकर लिखना है सिर्फ copy paste.
amount due from subsidiary
Due from subsidiary
subsidiary at the end of any month
at the end of any month
at the end of any month,
during the year,
at the end of any month during the year ji
during the year were uh, rupees nine
was rupees nine, nine thousand बस।
thousand.
फिर उसने कहा था देखो ना, ये नाम बताओ, टर्म्स एंड कंडीशन बताओ, फिर कोलैटरल सिक्योरिटी बताओ, फिर कोई प्रोविजन है तो बताओ, कोई राइट ऑफ किया है तो बताओ, और तो कुछ नहीं था बताओ। ये लॉन्ग टर्म वाला है ना, ये टर्म्स बताओ, नाम बताओ, टर्म्स बताओ, नाम बता दिया, नाम तो पहले ही बता दिया था, ये, ये नाम बताया हुआ था, ठीक है, सब्सिडरी टी एल, ठीक है, नाम बताया हमने। उसके बाद terms particular, maximum aggregate amount हो गया। अब प्रोविजन या राइट ऑफ है तो वो बता दो, ठीक है जी। तो सवाल में वो कहता है no provision and write off is required, तो ये हम अलग अलग लिख देते हैं, no provision is required, no write off is required, ताकि आपके जहन में ये रहे कि अगर होता तो यहाँ पे वही लिख देते, ठीक है।
अगर ना हो तो रिक्वायरमेंट नहीं
नहीं तो लिखे ना, अब उसने लिख कर नहीं बताया नो प्रोविजन और राइट ऑफ इज रिक्वायर्ड, तो ये लिखना डिस्क्लोज करना है, ठीक है। तो 12.7 no provision is required,
in respect
बस इन रिस्पेक्ट, एडे ऐसी एडे भी चंगे नहीं असी। No
Right, right.
Write off is required, मतलब काम भी पूरा करना है तो बोता भी नहीं करना ना। उसने कहा प्रोविजन राइट ऑफ बताओ कंपनी एक्ट ने, हमने कहा नहीं है, लंबी तफसील है नहीं, no write off is required. अब ये नहीं कहना सर इज रिक्वायर्ड नहीं, नो भी पहले पढ़ो, ठीक है। तो 12.4 से 12.8 तक, 12.4 से 12.8, ठीक है जी। कैसा लगा आपको ये नोट? प्यारा है ना?
अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं कौन सा सवाल, यहाँ पे कौन सा पेज लिखोगे? यहाँ पे नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे अब क्या लिख लें जी? सबसे पहले जो क्वेश्चन किया पेज 611 पर क्वेश्चन नंबर 4 सी लिमिटेड प्लस, साथ ही हमने ये नोट यहाँ से भी देखना है, ये पेज 594 हमारे फॉर्मेट का पेज 594 नोट 12 प्लस 2 पास पेपर्स।
Six eleven.
एक में उसने कहा बना दो, दूसरे में उसने कहा ये बना हुआ है गलतियाँ निकाल दो। तो तीन तरह से टेस्ट कर सकता है वो, ठीक है। एक तरह से अभी हमने किया, दूसरी तरह से वो कहे कि ये बना पड़ा है, पहले कहे बना दो, दूसरा कहे, दूसरा कहे बना पड़ा है गलतियाँ निकाल दो, तीसरा कहे लॉन्ग टर्म लोन एडवांसेस के डिस्क्लोजर्स लिख के बता दो, ठीक है। अच्छा, ये जो अभी रिसेंट किया ना इसने टेस्ट, ये बड़ी फनकारी लगाई, कहता है जी कोई भी फिगर अज्यूम कर लेना और मुझे नोट बना दो। तो बच्चे कोई भी फिगर अज्यूम कर सकते थे और खुद सोल्यूशन जब दिया तो कोई फिगर अज्यूम नहीं की, लेकिन सिर्फ यही वाला फॉर्मेट बना हुआ था। मेरा दिल है कि इस सवाल को तो कम अज़ कम देख लें, ठीक है। पास पेपर लिख देते हैं ना कौन कौन से पास पेपर अभी हैं, ठीक है।
सर इस तरह से।
कोई बात नहीं बेटा, तो वो तो खैर और चीज़ थी, लेकिन खैर उसमें भी अज्यूम कर सकते थे आप। तो वही थर्ड स्केड्यूल भी करना है, बस ये मैं लिख रहा हूँ, ये आपने खुद देखना है। एक मिनट देखें ज़रा, पास पेपर 12 जिस भी सफ़े पे होगा, ठीक है ना। पास paper 12 plus पास पेपर, अ, 16।
Six sixty nine.
पास पेपर 16 जो है ये तो मैं देख कर आया था कि आपको दिखाऊंगा, पेज नंबर, अ, 671 पे है पास पेपर 16, और पास पेपर 12 किस पे है जी?
Six seventy one. You may assume Six sixty nine.
Page number पास पेपर 12। तो बेटा अब क्या करें आप, फाइनल अकाउंट्स की आप ट्रेंड तो आप देख ही रहे हो उसका क्या है। असल में ना वो इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट आजकल देखा नहीं आपने, फुल फ्लेज कंसोलिडेशन में बनवा लेता है, तो कहता है इतने मैं पूरी क्यों बनवाऊँ, इतने फिर ये काम जो करके नहीं जाते बच्चे वो करवाऊँ, ठीक है ना, क्योंकि इंट्रो में फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाकर आते हैं आप। अब यहाँ पर उस लेवल की बनवा भी सकता है, लेकिन वो पूरी की पूरी इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट बनवा तो रहा होता है, वो कंसोलिडेशन के अंदर टिका के बनवा लेता है। देख नहीं रहे आपको सब कुछ आ रहा है, ओसीआई भी आ रहा है, सेलिंग एडमिन सब कुछ प्रॉपर फॉर्मेट के हिसाब से आ रही होती हैं चीज़ें, तो वो वहाँ पे गुस्सा निकाल लेता है, यहाँ पे ये चल रहा है। लेकिन इसको ये नहीं कह सकते कि नहीं आता, पूरा सवाल इसीलिए करवाए भी हैं और मज़ीद एक आधा भी करेंगे, ठीक है। अब ज़रा ज़रा जस्ट 671 पे एक नज़र मारें, बल्कि ये दोनों सवाल आपने करने हैं।
हाँ, लेकिन एक नज़र मैंने भी साथ मारनी है, उसके बाद फिर मैं आपको थर्ड स्केड्यूल आज पढ़ाता हूँ, आप सारे एमसीक्यूज करके आएंगे फिर इंशाल्लाह, ठीक है। बहुत आसान है, मैंने कुछ लिखना है नहीं, पिछली बार जो लिखा था उसी को सामने करना है और वहाँ से समझा देना है, ठीक है। इसलिए मैं रिलैक्स हो गया और मैं पास पेपर दिखा सकता हूँ, एकदम से ख्याल आ गया। कल रात को मैंने देखा है वहाँ से ना, फिर मैंने सोचा वहाँ से कॉपी यहाँ पे पेस्ट करूँ, फिर मैंने कहा पिछली बार वाले ओपन कर दूंगा, बस उस पर पेज नंबर रेफर कर दूंगा बच्चों को, ये पेज नंबर आपने नहीं पढ़ना, उसकी बजाय आपने ये पिक्चर, मतलब पढ़ना तो सारा ही आपने, लेकिन याद वो तस्वीर रखनी है, ठीक है। पास पेपर कौन सा नंबर, 600
Seventy one, seven
से पहले ज़रा ब्रेक भी लगा लेते हैं, पास पेपर 12 पे भी जाते जाते ये काम ये किया था ना रेमुनरेशन वाला, ये अब 7 नंबर का सवाल था जिसमें अब आधे इसके होंगे, ठीक है। अब इसके अंदर भी गलतियां देखनी होंगी आपने, ठीक है, वो देखनी पड़ेंगी आपको क्या गलतियां हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। ओके, नोट तो मैंने करवा दिया है ना, तो ये करना है आपने। उसके बाद 16 में चेक करें, prepare a note as required by CFO. You have been working as, uh, uh, working as an accountant of Satpara. SL is considering to grant interest free long term loan to few directors. Considering, ठीक है, for purpose of building houses, which will be recovered in installment from salaries over 5 years. Further, a Pakistan based related party has also requested a long term loan from SL. Associate आ गया, पूरी बातें कर रहे हैं। For business expansion with repayment expected after 3 years. You have been pointed out that providing such loan would require additional disclosure as per fourth schedule of company. Fourth schedule वाले ही थे, जहां नहीं लिखा होता वो दोनों के होते हैं ना, तो फोर्थ और फिफ्थ दोनों में आ जाते हैं, ठीक है ना। अच्छा, आ, इसने कहा है, वैसे इसने कहा है तो आपने कहा है ना इसको, CFO has asked you to prepare an illustrative note disclosing the above which would be included in upcoming annual financial statements of SL if those loans are, कहता है कि जरा बना के लाओ, ऐसी नोट की शक्ल होती कैसी है, ठीक है। तो आपको कहता है नोट बनाओ, you may assume necessary details. अब आप जो मर्जी डिटेल ले लें, आप ले लें हज़ार, हज़ार और जो है वो 2000, और फिर कोई करंट पोर्शन ऐसे ही अज्यूम कर लें जी पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, मिसाल दे रहा हूँ, ठीक है ना, कोई भी अज्यूम कर लो, उसने कुछ भी नहीं किया था। उसका सोल्यूशन चेक करो, उसने कहा जी बस एक्स एक्स जी, और बहुत छोटा सा बना दिया था उसने, ठीक है। नंबर, हाँ तो पेज नंबर बताओ ना, अगले सवाल शुरू हो जाने दें। ये निकल गया ना, देखा, कहता रहा मैं, कहता रहा मैं, कहता रहा मैं, नहीं मननी नहीं मेरी। ये जैसा लोन हम, जैसा नोट हमने बनाया वैसे ही बना हुआ है। Loan to directors, related party, और नीचे current portion 1.1, 1.2। Long term loan director interest free है for the purpose of house, reconciliation है, उसके बाद लॉन्ग टर्म वो उसने सारा कुछ इकट्ठा कर दिया जो हमने अलग अलग डाले हुए हैं। तो और किसको कहते हैं तैयारी? इसी को कहते हैं तैयारी, होते रहिए तैयारी, और क्या दीवारों में टक्करें मारनी है आपने। चलें जी, ये दोनों सवाल आपने अब ट्राई करने हैं, वैसे हो ही गए हैं ट्राई, क्या हुए पड़े हैं। इतना आसान, इतना आसान है फाइनल अकाउंट्स, मैं तो बहुत एंजॉय करता हूँ इसको।
सर हमने अलग अलग पॉइंट
बेटा कोई बात नहीं, आप अलग अलग ही लिख लें, आप अलग अलग ही लिखें, क्योंकि हमने ना पॉइंट्स को याद किया इस तरह से, वहाँ से अलग अलग याद किया। अभी कल को वो कह दे ज़रा बताओ डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं अंग्रेजी में लिख कर, तो हमने तो उसकी भी तैयारी की हुई है, हमने नोट बनाना भी सीख लिया है, और जब बना लिया तो गलतियाँ निकालना भी आ गई, ठीक है ना। तो हम पॉइंट्स में ही रखेंगे। मैंने जितने पॉइंट्स उस डिस्क्लोजर के अंदर लिखे हुए थे मैंने कोशिश की उतने ही बनाऊं। मैंने तो यहाँ पर भी इनको अलग अलग किया, हालांकि ये एक लाइन में लिखा जा सकता था नो प्रोविजन और राइट ऑफ is required. मैंने इसको भी अलग अलग क्यों किया, क्योंकि डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट अलग अलग थी, तो मेरी कोशिश थी कि ये ज़रा अलग अलग याद हो जाए, तो आप अलग अलग ही लिखें, ठीक है। पर्चे में भी अलग अलग ही लिखिएगा। तो मैंने फनकारी लान दो इत्थे ज़रा थोड़ी जी, क्योंकि वह स्टेप बाय स्टेप चीज़ें ओपन करनी है ना, कहीं तो तुम सारा देख लोगे पहले ही। भाई ये क्यों देख रहे हैं आप लोग गौर गौर से? अब कहाँ में देखें आप, ये तो आपको एंड पे कंक्लूजन देना है, तो पहले आपने देख लिया तो फिर तो आप गए। अच्छा जी, पब्लिक, अनलिस्टेड, प्राइवेट और फॉरेन कंपनीज और एनपीओ, ये चार कैटेगरीज आपके सामने मैंने रख दी। अगर किसी कंपनी का शेयर कैपिटल 200 मिलियन, रेवेन्यू 800 मिलियन या एम्प्लॉइज 750 मिलियन नहीं है, 750, नूरुल्लाह क्या करते हो यार, एम्प्लॉइज 750 मिलियन नहीं, 750 एम्प्लॉइज, ठीक है। अगर किसी कंपनी का शेयर कैपिटल 200 मिलियन, रेवेन्यू 800 मिलियन या एम्प्लॉइज 750 तक हों तो वो कंपनी मीडियम साइज कंपनी कहलाती है। और अगर इनमें से कोई एक भी सर निकाले, बढ़ दो नहीं, वो लार्ज स्केल कंपनी बन जाती है। मतलब 200 मिलियन शेयर कैपिटल, 801 मिलियन रेवेन्यू और 750 एम्प्लॉइज भी हैं, तो ये क्या बन जाएगी, लार्ज स्केल। और ठीक है ना, वैसे तो ये थ्रेश होल्ड है, ठीक है, वो यूं कहता है 200 और मोर, वो पढ़ लेंगे, ठीक है, लेकिन फिलहाल ये 200 किधर फॉल करता है इसको ज़रा बाद में कर लेंगे, हैं? फिलहाल ज़रा ये जहन के अंदर बिठा लें। अगर शेयर कैपिटल 200 मिलियन, 800 मिलियन रेवेन्यू और 750 मिलियन, मैं ऊपर नीचे ही बात कर लेता हूं, मैं बराबर को रखता ही नहीं फिलहाल, ठीक है ना। अगर, अगर शेयर कैपिटल, रेवेन्यू और एम्प्लॉइज का ये थ्रेशोल्ड है कि अगर 200 मिलियन शेयर कैपिटल, 800 मिलियन रेवेन्यू और 750 एम्प्लॉइज से नीचे है तो फिर ये मीडियम साइज है, और अगर इससे बढ़ जाए तो ये लार्ज साइज है, ठीक है। ये पब्लिक अनलिस्टेड की बात थी। लिस्टेड कंपनी को तो साइड पे कर दो, वो पब्लिक इंटरेस्ट कंपनी होती है, उनको अलग से रखना है, ठीक है ना। प्राइवेट कंपनीज के अंदर कंपनीज एक्ट का स्केड्यूल थर्ड, ये मैं थर्ड स्केड्यूल पढ़ा रहा हूँ, जो कहता है कि कौन से, कौन सा स्केड्यूल किस पे लगना है, असल में ये वो बात है, ठीक है। अब ये एमसीक्यूज की तैयारी है बेसिकली, रोज़ एमसीक्यूज की भी थोड़ी तैयारी करनी होती है ना, अब ये एमसीक्यूज की तैयारी है। प्राइवेट कंपनी के केस में कहता है companies act schedule third schedule कहता है कि अगर 200 मिलियन या 800 मिलियन या 750 एम्प्लॉइज से ज़्यादा है तो वो तो लार्ज स्केल है उसी तरह से, और अगर इससे नीचे है तो ये मीडियम स्केल है। लेकिन अगर इसको यूँ पढ़ना चाहिए था वैसे असूली तौर पे, प्राइवेट कंपनी केस में हम यूँ कहेंगे अगर शेयर कैपिटल 10 मिलियन, रेवेन्यू 150 मिलियन और एम्प्लॉइज 250 मिलियन हैं, 250 हैं, छेड़खानी 250 हैं, तो ये क्या है, स्मॉल स्केल। और अगर इनमें से कोई एक भी सर निकाल ले तो ये मीडियम साइज बन जाएगी, लेकिन ये थ्रेशोल्ड है। और अगर इसमें से कोई एक भी सर ऊपर निकाल ले तो ये लार्ज स्केल बन जाएगी, ठीक है। ये बात समझ रही है? ये थ्रेशोल्ड थोड़ा याद करना पड़ेगा, माजरत, लेकिन मैंने कोशिश की है ये पिक्चर के अंदर आ जाए ताकि आपके लिए ये ईजी हो जाए, ठीक है। तो पब्लिक अनलिस्टेड के लिए क्या रूल है? 200 मिलियन शेयर कैपिटल, 800 मिलियन का रेवेन्यू, 750 एम्प्लॉइज, इससे ऊपर तो लार्ज स्केल, नीचे तो मीडियम। प्राइवेट के अंदर एक चीज़ एडिशनल है, 10 मिलियन का शेयर कैपिटल, 150 मिलियन का रेवेन्यू और 250 एम्प्लॉइज, अगर इससे नीचे है तो स्मॉल स्केल, इससे ऊपर है तो लार्ज स्केल। लेकिन अगर 200 मिलियन से ऊपर या 800 मिलियन से ऊपर रेवेन्यू और शेयर कैपिटल चले जाए या 750 से ऊपर एम्प्लॉइज चले जाए तो ये लार्ज स्केल बन जाएगी, ठीक है। ये सेम है, ये सेम है, आसमानों में लार्ज स्केल, ज़मीन घास के ऊपर मीडियम स्केल, और इसके अंदर एक मिट्टी के अंदर भी है, इससे नीचे वाली भी, ठीक है ना। जैसे मर्जी याद कर लो, जुगाड़ हम तो ऐसे ही लगाते थे, ठीक है। उसके बाद फॉरेन कंपनी जो है उसके लिए उन्होंने कहा इतनी टेंशन ना लो, फॉरेन कंपनी का सिर्फ आपने रेवेन्यू देखना है। अगर इसका रेवेन्यू 1 बिलियन है, 1000 मिलियन, अगर इनका रेवेन्यू 1 बिलियन तक है तो ये मीडियम स्केल, और अगर 1 बिलियन से ऊपर चली जाए तो इनका शेयर कैपिटल, इनके एम्प्लॉयज देखने की जरूरत नहीं, ये फॉरेन कंपनी है, ठीक है। तो फॉरेन कंपनी को सिर्फ किससे देखेंगे हम? रेवेन्यू से। अगर इनका रेवेन्यू 1 बिलियन तक है तो ये मीडियम, और इससे ऊपर चला जाए तो ये लार्ज स्केल। चौथी चीज़ है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या मसला है यार, कौन है ये, बच्चे हैं क्या है? नहीं कहें यार थोड़ा रिक्वेस्ट कर दें। एनपीओ, एनपीओ के अंदर भी रेवेन्यू, ऐसा रेवेन्यू नहीं होता, इनके डोनेशंस होते हैं, लेकिन लिखा रेवेन्यू है ताकि एक जैसा रहे जरा, ठीक है ना। जब हम पढ़ेंगे ना थर्ड स्केड्यूल को तो वहाँ पे आपको रेवेन्यू नहीं डोनेशंस ही मिलेगा, लेकिन आप समझ लेना एनपीओ का रेवेन्यू क्या है, उसका डोनेशंस, ठीक है ना। वो कौन सा कोई चीज़ें बनाकर बेच रही है प्रॉफिट के लिए, तो उनको तो डोनेशन, उनकी इनकम तो है ना, इनकम तो बस वो रेवेन्यू इसलिए लिख दिया, ठीक है। अगर एनपीओ के डोनेशंस 200 मिलियन तक हैं तो वो मीडियम साइज कंपनी है, और अगर उससे ऊपर चला जाए तो ये भी लार्ज साइज कंपनी बन जाती है। ये समझ आया? अब असल कहानी अब शुरू होनी है, ठीक है। ये बात समझ आ गई?
Large scale, medium scale, large scale, medium scale, small scale, large scale, medium, large scale, medium. यानी स्मॉल स्केल सिर्फ कहाँ पे है? प्राइवेट कंपनी केस में, ठीक है। अब अगली बात, एक तो हो गई ये categories, category one public unlisted, category two private, category three foreign, category four NPO, और कैटेगरी फाइव क्या है जी? पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज। कौन सी? पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज, जिनमें पब्लिक का इंटरेस्ट होता है, ठीक है। वो अनलिस्टेड भी हो सकती हैं और पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज जो हैं वो लिस्टेड भी हो सकती हैं, ठीक है। वो कितने गई मेरी नंबर फाइव है वे जी। तो ये पांच तरह की कंपनी बेसिकली अनलिस्टेड में ये अलग रखना है आपने, ठीक है ना। ये थोड़ा घुमाने वाला है लेकिन कोशिश की है इसको समराइज करने की, ठीक है, वरना तो तीन चार सफ़ों में आप घूम ही जाएंगे, पूरा स्केड्यूल समझ ही ना आए। लॉ ऐसे ही बनाया जाता है ना, किसी आम बंदे समझ ना आए, ਸਾਡੀ कमाई चलती रहे। तो large scale, small scale unlisted के लिए, large scale, small scale, medium scale, sorry वहाँ मीडियम स्केल था, ये प्राइवेट के लिए, फॉरेन के लिए लार्ज स्केल और मीडियम, एनपीओ के लिए लार्ज स्केल और मीडियम, ठीक है। ये अलग होगी कहानी, ये अलग है। अनलिस्टेड पब्लिक, प्राइवेट, फॉरेन और एनपीओ, ये अलग हो गई। उसके बाद आती हैं पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज। कुछ तो लिस्टेड हैं, लिस्टेड कंपनी को स्टैंडर्ड कहता है, कंपनी एक्ट कहता है कि ये लिस्टेड कंपनी है ना, उसमें पब्लिक का इंटरेस्ट होता है, लोग उनके शेयर्स खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। और कुछ ऐसी होती हैं जो पब्लिक इंटरेस्ट तो होती हैं लेकिन लिस्टेड नहीं होती, उनके अंदर मैं कल पढ़ाऊंगा आपको, स्केड्यूल के अंदर काफ़ी सारी लिस्ट दी हुई है। मैं मिसाल के तौर पे आपको बताता हूँ जो स्टैंडर्ड इसमें कंपनीज एक्ट ने जो लिखा हुआ है उसके बारे में लिखा हुआ है, जैसे जी वापडा है, जैसे जी बैंक्स हैं, बैंक अगर अनलिस्टेड भी है तो हम पब्लिक इंटरेस्ट तो है ना, मेरा आपका पैसा उसमें पड़ा है। जैसे शुगर मिल है, स्टैंडर्ड ने कहा हालांकि ये शुगर मिल अगर अनलिस्टेड भी है, पब्लिक का इंटरेस्ट है ना, चीनी की बहुत ज़रूरत होती है और चीनी के वो रेट बढ़ते और कम होते हैं, इस तरह की कोई लिस्ट बनाई हुई है, यानी कि ऐसी हैं जो अनलिस्टेड भी होकर पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज हो सकती हैं, वो बहुत सारी हैं। मैंने क्या लिखा है जी, बहुत सारी। तो पब्लिक इंटरेस्ट कंपनी ये एक कैटेगरी है जिसमें लिस्टेड भी होती हैं और अदर्स भी होती हैं, ठीक है ना। अब कहानी क्या है, कहानी ये है कि किस पर फोर्थ स्केड्यूल लगना है, किस पर फिफ्थ स्केड्यूल, और दूसरी कहानी क्या है, किस पर I F R S S लगने हैं और किस पर छोटे वाले स्टैंडर्ड्स लगने हैं। ये सारी कहानी है असल में, कोई मसला नहीं है, कल दोबारा समझाऊंगा, ठीक है ना। आज टाइम ज़रा कम है ना, इस वजह से तस्वीर और साथ एम सी क्यूज, लेकिन ये बेस तो बना के जानी है ना, ठीक है। सबसे पहली बात, ये थ्रेशोल्ड पब्लिक अनलिस्टेड के लिए अगर इससे ऊपर तो लार्ज स्केल, इससे नीचे तो मीडियम, प्राइवेट के लिए इससे ऊपर लार्ज, इससे नीचे मीडियम, और इससे भी नीचे आ जाए तो स्मॉल। फॉरेन के लिए रेवेन्यू वन बिलियन से ऊपर तो लार्ज, नीचे तो मीडियम। एनपीओ के लिए 200 मिलियन से डोनेशंस रेवेन्यू बोलो, ऊपर तो लार्ज, नीचे तो मीडियम। उसके बाद लिस्टेड कंपनीज, ये ना पब्लिक अनलिस्टेड में आती हैं तो लिस्टेड हो गई ना, प्राइवेट है क्योंकि लिस्टेड हो गई, फॉरेन एनपीओ भी नहीं है, लेकिन लिस्टेड कंपनीज को क्या कहता है स्टैंडर्ड? ये पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज हैं। कौन सी जी? ठीक है, पीआईसी। और कुछ ऐसी होती हैं जो अनलिस्टेड होकर भी पब्लिक इंटरेस्ट होती हैं, मसलन बैंक, मसलन वापडा, मतलब मसलन शुगर मिलें, ये कुछ लिस्ट है, वो कल पढ़ेंगे, ठीक है। अब अगली कहानी शुरू होती है। सबसे पहला, लार्ज स्केल हो चाहे मीडियम स्केल हो, क्या लगेगा? फिफ्थ स्केजुअल। इन सब पे क्या लगेगा? फिफ्थ स्केजुअल और साथ में आईएफआरएस। फिफ्थ स्केजुअल और आईएफआरएस, फिफ्थ स्केजुअल और आईएफआरएस। किस पे? लार्ज स्केल पे, मीडियम स्केल, चाहे वो ये है, चाहे वो ये है, चाहे वो ये है, चाहे वो ये है, क्या लगेगा? क्या लगेगा? फिफ्थ स्केजुअल और यानी छोटे वाला स्केजुअल और आईएफआरएस। चलो साथ में इसको भी फड़का दो, ओह, इस पे भी फिफ्थ स्केजुअल और आईएफआरएस। इसका मतलब, इसका मतलब जहां पे प्रॉब्लम नहीं है वो कौन कौन से हैं? कोई डिफरेंट सा कलर ढूंढो, कौन सा हो? हैं, ये वाला कर लेते, ये पता नहीं नजर भी आएगा नहीं। इधर देखो, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, इधर भी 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 कोई मसला नहीं। कहां तक? जहां तक बात हो, नहीं, जहां तक बात हो आईएफआरएस की और फिफ्थ स्केजुअल की, यहां तक कोई मसला। अब बच कौन गया है? स्मॉल स्केल। क्या बचा है जी? इस पर आईएफआरएस नहीं लगते, बल्कि स्टैंडर्ड ये कंपनीज एक्ट कहता है ये तो बच्ची कंपनियां हैं, छोटी कंपनियां हैं, इन पर रिवाइज्ड एएफआरएस लगेंगे। क्या लगेंगे जी? रिवाइज्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉर वो स्मॉल स्केल ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने अलग से बनाए हुए हैं छोटे वाले, ठीक है ना, उन पे ज़्यादा रेगुलेशंस नहीं होती। तो इधर देखो, इस पे क्या लगेगा? फिफ्थ स्केजुअल और रिवाइज्ड फिफ्थ स्केजुअल इस पे भी लगना है, यानी अभी तक फोर्थ स्केजुअल कहीं पे नहीं आया। अब कहानी समझ आई? Fifth schedule, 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 fifth schedule. उसके बाद IFRS, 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 AFRS, IFRS, हर जगह आईएफआरएस, यानी कि हर जगह आईएफआरएस, हर जगह फिफ्थ स्केजुअल, लेकिन स्मॉल स्केल में सिर्फ आईएफआरएस की जगह पर, हाँ, ये एमसीक्यूज आते हैं ना भाई, दो तीन नंबर के आ जाते हैं इस तरह के, फिर बैठे होते हैं मुंह उठा के, पूछ लेता है। यहां तक को मसला। आगे बढ़ते हैं जी। एक प्रॉब्लम कहां पे आई? स्मॉल स्केल में। एक छोटी सी प्रॉब्लम यहां पे एडिशनल भी है। अगर एनपीओ हो ना, एनपीओ, तो एएफआरएस के साथ साथ जो स्टैंडर्ड्स आप पढ़ कर, सॉरी, एएफआरएस कह रहा हूं, आईएफआरएस के साथ साथ जो स्टैंडर्ड्स आप पढ़ के आए हैं एफएआर वन में, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉर एनपीओ, वो भी लगते हैं।
लार्ज स्केल एनपीओ के ऊपर फिफ्थ स्केड्यूल लगता है, पहले ही बता दिया। आईएफआरएस लगते हैं, पहले ही बता दिया। एडिशनल क्या लगता है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉर एनपीओ, ठीक है। ये मैं लगता है थोड़ी सी गलती कर गया। जो मीडियम स्केल एनपीओ है उस पर फिफ्थ स्केड्यूल लगता है, आईएफआरएस नहीं लगते, इसको माफ़ी होती है। जो छोटी एनपीओ होती हैं ना, उन पे सिर्फ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉर एनपीओ लगा दिए जाते हैं, हमारे वाले स्टैंडर्ड्स बाकी अकाउंटिंग के उन पर नहीं लगते, ये उनको माफ़ी है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, ज़रा मैं माजरत चाहता हूँ दोबारा से, दोबारा से। IFRS, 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 IFRS,
Accounting standard.
Accounting standards for NPO,
AFRS.
AFRS, उसके बाद फिफ्थ स्केड्यूल तो इन सब पे ही लग गया, ठीक हो गया। लेकिन यहां पर एडिशनली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉर एनपीओ भी हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी। अब रह क्या गया? लिस्टेड कंपनी, हो यानी फोर्थ स्केड्यूल सिर्फ लिस्टेड कंपनी पर लगना है। सर ये पहले बताते थे टेंशन ही मुक जाती, पहले बताता तो आपको याद कैसे होता, ठीक है। तो फिफ्थ स्केड्यूल सिर्फ किस पे लगता है? फोर्थ स्केड्यूल सिर्फ किस पे लगता है? लिस्टेड कंपनीज पर। बाकी ये जो पब्लिक इंटरेस्ट कंपनी अनलिस्टेड हैं इन पर भी क्या लगता है? अब आपको कहा सर ये क्यों बता रहे हैं भाई, एमसीक्यू के लिए बता रहा हूं। अब आखिरी बार, आखिरी बार तरतीब से, ठीक है। Large scale, fifth schedule, IFRS, लेकिन इसमें आईएफआरएस प्लस, अच्छा प्रॉब्लम चाइल्ड ये है, एक दो तीन, इसके अलावा बाकी वाले बात कर लेते हैं, ठीक है। IFRS, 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 IFRS और प्लस फिफ्थ स्केड्यूल, ठीक है। IFRS plus fifth schedule plus accounting standard for NPO, यहाँ आईएफआरएस नहीं है, फिफ्थ स्केड्यूल है और सिर्फ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉर एनपीओ। यहाँ पर फिफ्थ स्केड्यूल भी है, आईएफआरएस भी है, ये तो कोई मसला। ये बेचारे छोटे इनको एएफआरएस लगते हैं और लगता है इन पे फिफ्थ स्केड्यूल है, यानी फोर्थ स्केड्यूल सिर्फ कहाँ पर रह गया है? लिस्टेड कंपनीज के लिए, ठीक है। ये बात मद्देनज़र, तमाम गवाहों और बयानात को मद्देनज़र रखते हुए मैं कुछ एमसीक्यूज लिख रहा हूँ। अ, एक मिनट, ये पेज नंबर कौन सा है जी आपकी किताब का? आपकी किताब का पेज नंबर कौन सा है? अ, 602 पे देखें ज़रा, शुरू हो रही है कहानी ये 602 पे, थर्ड स्केड्यूल, पेज नंबर 602 पे शुरू हो रही है ना, बस उससे ऑनवर्ड दो तीन सफ़े हैं, वो सारी बात यही है। आप बेशक पढ़ पुढ़ के देख लेना, समझ वहाँ से जब नहीं आनी या आ भी जानी है तो कहना यार यही बारे में था, ठीक है। तो इसकी पिक्चर ज़रूर लीजिए, लेकिन कुछ एमसीक्यूज मैं लिख रहा हूँ इस चैप्टर के, वो आपने ट्राई करने। आप बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव हैं, कोई कैलकुलेशन एक में भी नहीं है, सब में यही है। ये कंपनी है तो कौन सा डिस्क्लोजर, कौन सा स्टैंडर्ड लगता है, कौन सा स्केड्यूल लगता है, इसलिए वो मैं लिख रहा हूँ सारे वन बाय वन, ठीक है। तो देख लो ज़रा, अ, forty four, forty two, forty one, उसके बाद आ जाओ इधर twenty, nineteen, seventeen, sixteen, eleven, ten, nine, eight, seven. अच्छा एक एमसीक्यू है सिक्स, उसको क्रॉस कर देना। एक एमसीक्यू में और भी गलती है, वो होगा डिस्पोजल का, डिस्पोजल का जो नोट नहीं बनता, डिस्पोजल का जो डिटेल ऑफ डिस्पोजल, उसके अंदर ना शायद पुराना एमसीक्यू है, उन्होंने जो बुक वैल्यू एग्रीगेट रखी है ना वो कहीं पाँच लाख रखी हुई है, कुछ लिखी हुई है, वो पाँच मिलियन ही है, ठीक है ना। तो वो एमसीक्यू भी बेशक काट देना, वो एमसीक्यू में गलती है। अच्छा उसके बाद फाइव कर लो, लिस्ट ही मुक गई है। फाइव फोर थ्री नहीं टू वन रहने दो, पच्चीस वाले इधर रह गए थोड़े से, बीस के बाद एंड भी करना है वैसे तो, यहाँ से ऐसे लिख देता हूँ मैं, ये होगी एक लाइन और इनको ऊपर ले आओ, तस्वीर भी तो खींचनी है ना आप लोगों ने, तो एक तस्वीर में ये सारा कुछ आएगा नहीं ना, तो मैं चाह रहा हूँ सारा कुछ एक तस्वीर में ही आ जाए। तरतीब ये रखनी है, ठीक है, ज़रा आसानी रहेगी उसमें, नहीं मिटा रहा। चलो फाइव फोर थ्री, उसके बाद ट्वेंटी फाइव रह जाएगा, twenty seven, twenty six, thirty three, ये कर लीजिएगा, बाकी कोई अगर ना हो तो फिर देख लेंगे। अच्छा आपने इस सफ़े को सामने रख कर इन सफ़ों को पढ़ना हो तो पढ़ लेना, लेकिन मैं ये बताऊं आप इस सफ़े को सामने रख कर ये सारे एमसीक्यूज इंशाअल्लाह कर लोगे, इंशाअल्लाह कर लोगे, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज़।